Namaskar साथियों, BHU entrance exam के रिगार्डिंग एक नया इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर हम लोग लेके आए हैं। सो आप लोग वीडियो को केयरफुली वॉच करिएगा दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। देखिए दोस्तों, आपका जो एग्ज़ाम हुआ है BHU का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम आप लोगों का हुआ है, उसका जो आंसर की है, ऑफिशियल जो आंसर की है वो रिलीज़ कर दिया गया। ओके, सो आप लोग ये आंसर की कैसे चेक करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर ये भी ऑप्शन आ गया है कि अगर आप आंसर की को चैलेंज करना चाहो तो उसके लिए भी जो है विंडो यहाँ पर दोस्तों शो कर रहा है। तो ये सारा कुछ आप कैसे करेंगे, किस तरह से आपको आंसर की को देखना है, किस तरह से आप लोग चैलेंज करेंगे, वो सारा कुछ हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। ओके, सो आप लोग कंटिन्यू वॉच करिएगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको BHU की जो ऑफिशियल Website है, देखिए आप अदर Website पे विजिट मत करिएगा, जो BHU की ऑफिशियल Website है वहीं पर आपको सारा कुछ मिलेगा। ये है BHU की ऑफिशियल Website bhuonline.in। आपकी सुविधा के लिए इस Website का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूं, ताकि जो है आप डायरेक्ट इस पेज पे विजिट कर सकें। दोस्तों ऑफिशियल Website पे आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पर देखिए अलग से एक विंडो शो कर रही है। ये देखिए, प्रोविजनल आंसर की UET PET 2020। Okay, यहाँ पर UET का भी लिखा हुआ है और PET का भी लिखा हुआ है, बट अभी जो एग्ज़ाम यहाँ पर हुआ है इंपॉर्टेंट नोट करके यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो। जिनका एग्ज़ाम 24, 25, 26, 27, 28, 30 और 31 अगस्त को हो चुका है, उनका आंसर की अपलोड कर दिया गया है। उसके अलावा देखिए यहाँ पर एक और विंडो I mean जो है यहाँ पे लाइन चल रही है, इसमें यह लिखा हुआ है कि आज यानी कि 8 सितंबर से जो है आप लोग इस आंसर की को चैलेंज कर पाएंगे रात 10:30 बजे से। ओके, ये देखिए इस लाइन को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और इसका जो यहाँ पर टाइम दिया गया है लास्ट 11 सितंबर तक जो है आप 11 बजे तक जो है इसे चैलेंज कर सकते हो। ये आपको एक टाइम पीरियड दे दिया गया है कि इस टाइम के अंदर आपको जो है आंसर की आप लोग देख सकते हो। और उसे अगर आपको चैलेंज करना है, आपको लगता है कि इस आंसर की में ये आंसर दिया हुआ है बट इसका जो राइट आंसर है वो कोई और है, ओके, तो उस हिसाब से आप लोग जो है चैलेंज कर सकते हो। अब देखिए अगर आपको सिर्फ आंसर की देखना है तो आप लोग जो है यहाँ पर नीचे देखिए लिखा हुआ है click here to challenge answer key sorry answer and question UET PET 2020। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। ओके, अब देखिए जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो एक नई विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी और यहाँ पर काफ़ी कुछ लिखा हुआ है, यानी कि जिनका एग्ज़ाम OMR सीट पे हुआ था उनके बारे में भी लिखा हुआ है और जिनका ऑनलाइन हुआ था उनके बारे में भी लिखा हुआ है। तो आप लोग अच्छे से इसे पढ़ लीजिएगा। अब देखिए अगर आपको आंसर की को चैलेंज करना है दोस्तों तो यहाँ पर आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करने होंगे, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, साफ साफ लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं, ठीक है। सेम ऑप्शन आपको यहाँ पर लग रहे होंगे, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। मैं आपको बता दूं कि ये है यूईटी वालों का, यानी कि यूजी वालों का, बट अभी तो उनका एग्ज़ाम हुआ नहीं है, ठीक है। तो ये है दूसरा वाला पीजी वालों का। तो सिंपली आपको पीजी वाले पे क्लिक करना है, यानी कि ये सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओके। तो जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर अभी आप लोग जो है देख पा रहे होंगे, ओके। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपना ईमेल आईडी फिल करना है, आपको अपना पासवर्ड फिल करना है और ये जो कैप्चा यहाँ पर दिया गया है इसे जो आप लोग फिल कर सकते हो, ठीक है। फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से साइन इन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जो है अपना आंसर की चेक कर पाएंगे। इसके अलावा जो अगर आप आंसर की को चैलेंज करना चाहते हो तो वो भी आप लोग जो है यहाँ से कर सकते हो, ओके। तो सारा कुछ यहाँ पर दिया गया, ओके। सो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि आपका जो आंसर की है वो रिलीज़ कर दिया गया है और अगर आप इसे चैलेंज करना चाहो तो इस प्रकार से जो आप लोग चैलेंज कर सकते हो। यहाँ पर आपको साइन इन करना होगा और उसके बाद आपके सामने जो है सारा कुछ आ जाएगा दोस्तों, ओके। सो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया दोस्तों। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।